परुसा है हमारी दुआ बेकार नी जाएगी क्योंकि आप मेहनत पर येकीन करते हो लग पर नहीं तो जरूर काम्याब होंगे आप भी हम भी और ये हमारा राज्य भी हम सब को एक साथ चलना है तो चलिए तुरह देखते हैं कि आखिर वो कौन-कौन सी टॉपिक है कई बार है अक्सर मैंने सिर्फ हिस्टी बता के छोड़ दिया था आज और वाल करवाते हैं कैसे 100 ब्रीज को क्रॉस किया जा सकता है क्या पॉसबल है इस दुरिया में सब को संबब है सब कुछ जो आप सोच भी नहीं सकते हैं वो भी संबब है बसरते एक बार अंदर जलने के लिए त अब यह 35 कोश्चन अबरेज और ऐसे 30 से कम का तो संभाबना ही नहीं है दूसरा करेंट अफेर जो दूसरा सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है 30 पलस ही रहेगा इसी समझिएगा हर एक एक बात को अगर ये वीडियो स्टार्ट कर दिया है तो सुरू से अंद तक देखिए अगर समझना है तो घर में परिवार में माबाप को अपना रिजल्ट देना तो तो आप डिजर्ब कीजिए इस वीडियो को पूरा देखिए बरना फिर फोन करके कहिएगा सुजीत सार अब क्या करूँ पास करूँगा की नहीं करूँगा अगर वो रुकना है तो इस वीडियो को सुरूज देखिए तीसरा बिहारा स्पेसल 20 से 25 मान के चलिए 30-35 एक सकेट 30-32 जो है ये पलस में ही रहने वाला है इससे कम में संभाबना ही नहीं है चौथा पार्ट जो हमारा है वो है साइंस जनरल साइंस इसमें 25 से 30 नमबर और इसमें सबसे जादा योगदान जो होगा वो बायो का होगा इसलिए बायो पे हमारी पकर बहुत अस्ट्रोंग होनी चाहिए वैसे ही जैसे हिस्टी में मोडर्न इंडिया पे आपकी पकर अस्ट्रोंग होनी चाहिए नेक्स जो है पॉलिटी 10 से 12 नमबर कराएगा और फिर टोटल अगर देखा जाए तो 108 से 130 तक इसका टोटल अगर चाहें तो आप यहां तक ला सकते हैं नमबर और इतना आप डिजर्ब करते हैं आसानी से यहां तक आ जाएगा यानि अगर इतना पढ़ते हैं तो 108 पलस आना तय है लेकिन जो भी पढ़ते हैं एक चीज़ ध्यान रखिएगा उस चेप्टर में अगर आयो कोशन उठाए तो जमाने में किसी का गलत हो सकता है आपका नहीं तब काम्याब हुईएगा अधरबाई संभबने आज से अभी से इस बीज को अंदर डाल लीजिए कि हम जो पढ़ रहे हैं उसमें हमारी गलती नहीं होगी चलिए आते हैं सबसे पहले स्टार्टिंग आधुनी भारत से आधुनी भारत में कौनकों से टॉपिक परना है है तो बहुत सारा लेकिन किस पर ज़्यादा फोकस रखना है उसको में बता रहा हूं उसके बाद सेकेंडरी में उनको रखेगा जो इसके बाद रहेगा फर्स्ट में वही रखना है फर्स्ट में देखेए सबसे पहले जो है आप हाँ इसको रखेए बिटेस आर्थिक निति को ये इंपोर्टेंट है बाकी ये दो उतना इंपोर्टेंट नहीं है कोश्चन तो पुछा जा सकता है, इस पे ज़्यादा नजर आपकी रखनी चाहिए दूसरा जो है, किसान और जनजाती बिद्रो इस पे पूरी तरीके से पकर होनी चाहिए अगर देखेगा, तो 66 में 1 है, 65 में 1 है, 64 में 5 है 63 में 1 मी नहीं है, 62 में 2 है 56 में 6 में 0 है, 55 में 3 में 0 है, टोटल 2 है अगर एबरेस देखा जाए तो, अगर उसी साब से देखा जाए तो ये भी इंपोर्टेंट है 800 संतामन को अगर देखें, तो ये उतना ज़्यादा नहीं है, ज्यादा समय देना बेकूफी है और खास करके, सिर्फ आप कुमेंट सिंग के बारे में थोरा सा समझ लीजिए, तो सफिजियंट है उससे ज़्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना धर्म सुधार अंदोलन, ये बड़ा इंपोर्टेंट है अगर एबरेज देखिए, तो आठ कोश्चन यहां से पुछा जाता है चाहिए वो राजारा मुहनाई की बात हो, सरस्वारंद विद्या सागर की बात हो, स्वामी विवेकानंद की बात हो द्यानन सर्शती की बात हो इसको तुरह सा समझना है इसलिए थोड़ा ध्यान रखिएगा धमसुदार अंदोलन जो बात बोलाओं, आप बैठिए, क्लिक कीजिए अपने बुक में या जिसमें भी है इसमें नजर होनी चाहिए उसके बाद, यहां के बाद जो है स्वतंता संगर्ष के पर्थम चरंजो है उसको थुरा से देख लिजिए अगर कहा जाए, तो गांधी यूग को उठा के पी जाईए गांधी यूग को एक तो गांधी यूग 1897 चंपारन से लेके भारत छोड़ा अंदोलन तक एकदम उठा के पी जाईए लेकिन उससे पीछे एक और है 1885 में कांग्रेस के असापना हुई है कांग्रेस के असापना से लेके स्वधेसी आंदोलन तक 1905 तक उठा कर रगर जाईए सवाल ने उठता कि गलत हो जाएगा आपका 20 से 22 कोशन रहता है ऐसा नहीं है कि आपका गलत हो जाएगा अगर ऐसे चलिएगा तो बाकी आपकी च्छाए गांदी युग पे कोई भी रिस्क मत खेलिए उठा के पी जाएए चाड़ जाएए कि अगर कोशन यहां साएगा गांदी युग से तो आपका गलत नहीं होना चाहिए अगर परना तो इसे ही पढ़िए बाकी आपको बता दियाओ उसके बाद सेकंडरी अगर पीडियाप चाहिए तो नीचे में टेलिग्राम का लिंक दिया हुआ वहां पीडियाप सेयर कर दूँगा वहां से ले लीजिएगा चलिए नेक्सट प्राचीन में आते हैं प्राचीन दूसरा important part हो जाता है इतियास का जहां से čार से पांच प्रश्न हमेशा बनते हैं इसमें कौनकों से parts है जो important है जिसको समझा जा सकता है हरप्पा को थुरा सा पर लिजिए लेकिन बैदी को मत पढ़िए उस पे समय मत दीजिये भी हरपपा पे समय दीजिये इसके साथ साथ अगर चाहते हैं तो धार्मी कांदोलन पे थोड़ा सा नजर रखिए जिसमें बौध और जैन महाजनपद उतना इंपोर्टेंट ने बाकी पे एक नजर भी ने रखना बस अफिसेंट है चारपाद चेप्टर जो है एक नजर से देख लिजिए उसके बाद एक साथ कुछ नहीं करना है उसके बाद अगर समय मिल रहा है तो फिर आगे का काम करना है बाकी छोड़ भी देंगे तब भी आपका सेलेक्शन हो जाएगा इसके सिवा कुछ भी एक साथ पढ़ना आपको है अगर इस सतर दिन अस्तेज फ्री रहना है तो और अपने घर में रिजल्ट देना है तो चलिए मद्धकालीन भारत इतियास के तीसे खंड में चलते हैं मद्धकारी भारत में क्या पढ़ना इससे सबसे इंपोर्टेंट तो है दिली सुल्तनत दिली सल्तनत पे थुरासा बाड़ी की से पड़क रखिएगा इसको भी इसके साथ साथ में मुगल काल मुगलकाल में दो तीन जो है इम्पोर्टेंट है उसको रखने है ऐसे दिली सतनत भी देखिए तो दिली सतनत बहुत बढ़ा है कुतुभुदीन एबग से लेके लास्ट तक जाते जाते बहुत बढ़ा हो जाता है उसमें इम्पोर्टेंट क्या है एक तो इलतुतमी इसको ध्यान रखिएगा कुतुब दीनेवक का साटी है तो उसको थुरा सा ध्यान रखिएगा अरजिया सुल्तान है उसको ध्यान रखिएगा MBT है उसको ध्यान रखिएगा मुहमद बिन तुगलक है उसको ध्यान रखिएगा कुछ इनके आर्थी नितिया जो है इसमें नजर रखिएगा हलका सा बस एक नजर मार लीजिए उससे ज्यादा मत कीजिएगा क्योंकि यहां से दो से तीन नमर का कोशन रहता है ज्यादा दिमाग लगाने की जवरत नहीं है और हाँ एक तो भूली गया हो जा समेशा कोशन अकबर देख लिजिए और हाँ और अंजिव देख लिजिए इसके बीच में नहीं कोई खास नहीं है बस इतना सफिसेंट है यह पहले राउंड में देखिए और अगर समय मिले तब फिर आगे का राउंड में देख लिजिएगा यह आपका कंप्रीट हो गया ज्यादा कु कोई बीजे नगर बहमनी समराज देखने की जोड़त नहीं है समय नहीं है आपके पास में इतना क्योंकि यभी आपके पास में लिम्टेड टाइम है और लिम्टेड टाइम है कट अप को क्रोस करवाना है तो आपको लिम्टेड ही परना पड़ेगा तब ही अलिम्टेड न आहरा नहीं है सुचित सर। सालवर पढ़ू, 6 वहाला पढ़ू, 2 साल वहाला पढ़ू और अगर पढ़ भी लेता हूँ तो दिमाग इतना नहीं है कि 2 साल का डाटा, सालवर का डाटा, 6 महीने का डाटा अभ्ज़र्ब कर सकें. ऐसे Connecticut में क्या किया जाएं? ऐसे condition में सीधा सा मत्तब है जितना भी है पूरे साल बड़ में जो हमेशा चर्चा करा कोई भी magazine कोई भी जरूरी नहीं है कि जो popular है उसी को खरीदा जाए ये बेकूपी कभी मत करना कभी मत करना हमेशा उस magazine को उठाने की कोशिश करो डिसाइड करो जो आपके exam oriented magazine बना हुआ है जो बेहतरी मार्केट में बहुत सारी book है no doubt है लेकिन हमारी भी 20 तारी को magazine अपडेट हो रहे ये market में 20 तारी के बाद market में आ जाएगी समसमाईकी का आप महां से purchase कर लिजेगा चाहे जितना भी magazine है सबका गुरू लेके आ रहा हूँ सबका आप जितना भी देखे हैं सब देख लिजे 3-4 तो बच्चे रखते हैं ये magazine उन सबका compile करके एक में रखाओ इतनी बैतरीन कि एकदम exam oriented अगर इसमें तो इसमें नहीं तो फिर उसमें कहीं से भी नहीं पूरे अच्छे तरीके सब्सक्राइब कर रहा हूँ मुस्त पूरे 20 तारिक तक आपके हर एक सहर में पहुँच जाएगा आए देखते हैं इसमें पढ़ना कौन को सापाट है अगर कोई भी magazine अब तक आप खड़ीद लिए है तो 20 तारिक समय है वेट तो करनी सकते हैं लेकि जो भी है magazine आपको उसमें देखना क्या है सबसे पहले खेल कुद खेल कुद में एक चीज़ ध्यान है हमेशा रखना है कि आप किर्केट बारा पॉर्सन पे ज़्यादा समय मत दीजिएगा ध्यान रखीगा ये चीज़ ध्यान रखीगा बाकी जो भी है long tennis है table tennis है hockey है badminton है इस सबने हमारी देश का नाम रोशन किया है इस सब के खिलारी तो थोड़ा सा इसको ध्यान रखना है एकदम limited पढ़िए सोच के पढ़िए ताकि आराम से crack कर दिया जाए किर्केट मत देखिए किर्केट बच्चा बच्चा जानता आयोग को पता है बिहार में और हिंदुस्तान में इसलिए वहाँ पर ध्यान रखीगा बेक्तित्तु वैसा बेक्तित्तु जिसने समाज को परिवर्तन कर दिया लोगों की सोच को परिवरतन कर दिया परियावरन को परिवरतन कर दिया अगर ऐसे कोई ब्यक्तित है तो वो सबसे चर्चा का भी से है और खास करके इसमें अगर महला है तो उठा कर पी जाएए क्योंकि कोश्चन वही सेराईज होने बाला है 2014 के बाद महलाओं का जमाना आ गया था और अच्छी बात है मुझे भी बड़ी गर्व होता है अच्छी बात है तो ऐसे कंडिसेर में जहां भी महला दिखें उठा के पी लें क्योंकि ये वीडियो महलाईं भी देख रही है वो भी ध्यान रखेंगे उठा के पीना थे तो इसको ठासा बėकृत्रत में ध्यान रखना और ऐसा बेक्तित जिनको भारतरत्रत्र मिला हुआ है नोबेल Π्राइज मिला हुआ है या पिर पद्म विभुशन मिला हुआ है दिखने तो इन सब पे थोरा सा गहरी नेजर रखेहा और अस्पेसली जो बिहार में है जिनको पदल स्री मिला बिहार के थोरा सा उनका नाम जाने या ना जाने उनका छेतर जरूर जान जाईएगा नाम पूछे या ना पूछे नाम चर्चा में है नाम नहीं भी पूछ सकता है छेतर जरूर आयोग पूछेगा ध्यान रखिएगा, किस काम के लिए उनको दिया जा रहा है ये चीज ज़र ध्यान रखिएगा अरे ऐसा पढ़िये ने, कमाल का हो जाए टाइम पास करड़े वाला मत पढ़िये और जवरत से ज़्यादा उठा के मत पढ़िये क्योंकि अनपच होगा, तो वो सारा का सारा डाटा जो है, एक जामनेशन हॉल में कनफ्यूजर के साथ निकलेगा और वाब बरबाद हो जाईएगा बाकी सोचना आपको है सम्मेलन और अभ्यास सम्मेलन और अभ्यास बहुत सारा हुआ है अब पागल हो जाईएगा पढ़के इतनी सारी ग्रंथ, इतनी सारी मैगजिन है भर-भर के पेज देता है ऐसे सम्मेलन में आपको ध्यान ये रखना है कि भारत के साथ रिलेशन सबसे बहत्रिन किसका है, पहला चुज़ ये करना है दूसरा चुज़ करना है कि भारत के परोसी कौन-कौन है और क्या-क्या भ्यास हुआ है उन सबको थोड़ा सा देखना है और तीसरा जो सम्मेलन है खास करके अगर देखा जाए तो नेचर से रिलेटेड, अर्थ से रिलेटेड, पढ़ियावरन से रिलेटेड इन सबको थोड़ा सा देखना है वाटर से रिलेटेड, इन सबका सम्मेलन में थोड़ा सा गहरी नजर रखना है क्यों, कब, कैसे, आखिर चर्चा में क्यों आया, काम कतम इससे ज़्यादा कुछ दिमाग मत दिजिए बरना पढ़ते पढ़ते समय चला जाएगा रिजल्ट आपके पास कभी नहीं भटकेगा चलिए पुरिसकार पुरिसकार में वही आज फिल्म फेर मत पुपढ़िएगा आपसे कभी नहीं पुछेगा लेकिन आश्टी ये पुछ कर ज़रूर पुछेगा दादा साय फाल के किनको मिला है ये पुछ सकता है कौन सी मुवी को कौन से डाइरेक्टर है मुवी का थीम क्या था ये सब चीज को थोड़ा सा गहराई से पकड़िए क्योंकि जिनका साठ दिन, सतर दिन में शलेक्षन होता है एक दम लिमिटेट पड़ते हैं और ये पड़ते हैं आयो का दिमाग बाला पहानी पड़ते हैं और वही सब रिजल्ट निकालके आयो को तमाचा मारते हैं फिर से आ रहा हूं इंटर्विव में रोक सकते हो तो रोक के दिखा दो पिछेरे दो बार से पहुंच रहा हो तीसरा वेटिंग लाइन में खड़ा हो जब बैटूँगा तब रिजल्ट दूँगा और ये ठीटोडा न मज़ा आता तब लगता असली में जंदगी जीने का मज़ा आईए थोरा सा राष्टी परिदिश देख लिजीगा इसमें थोरा सा अंतराष्टी पर नजर रख लिजीगा और अंतराष्टी में ध्यान रखीगा और जब राष्टी पर रहे हैं तो ध्यान रखीगा बिहार को जो भी जैसे बिहार के जो आसपास में परोशी राज हैं जिसे उत्तरपरदिश हुए है उधर नेपाल अंतराश्टी बोडर क्लोज करा उसको देख लिजेए जारकन को देख लिजेए पश्ची मंगाल को देख लिजेए इन सब को थोड़ी-थोड़ी गहरी गहरी नजर में देखिएगा और अंतराश्टी में जो भी परोशी हैं उनका और जिनके रिलेशन हमारे साथ में वो थोड़ा सा देख लिजेगा बिहार बिसीस में भी थोड़ा सा देख लिजेगा कौन-कौन इंपोर्टेंट है उसको समझ लिजेगा बिबिध में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा ये सब लेके हम आपके पास में आएंगे थोड़ा सा टाइम दीजेए थोड़ा सा भीजू हूँ वेस्ट हूँ लेकिन आएंगे जरूर गनित में 10 कोशन होता है कभी भी होसियार, इंटेलिजेंट और इंजिनियर बनने की कोशिश मत किजिएगा कभी मत किजिएगा हम भूगत भोगी हुए हैं आप मत भोगिएगा क्योंकि एक बार एक्जाम जाता है तो 305 दिन की कुर्बानी देनी पड़ती है मैट्स हमेशा अंती में बनाना आपको चाहे कितना भी आप इंटेलिजेंट क्यों नहीं हो सामने बाला आपका गुरू बैटके एक्जाम दे रहा DSP बना हुआ है SDM के लिए उतायारी कर रहा है और वो भी उसी एक्जामनेशन होल्स के सेंटर में बैठा हुआ है आपके साथ कॉंपीट करने के लिए कोई इसी खता मत कर दीजिए जिसे आप बाहर निकल जाएए और वो आगे निकल जाए इसके लिए ध्यान की गाँ मैं सबसे लास्ट में और एक बुड़ा सा बुड़ा इस्तिती होगा तब भी पांच कोशन साही हो जाएगा अज थोरा बोट इधर नहीं करोगे तो इधर देख लेंगे थोरा उदर देख लेंगे तो आगे देख लेंगे थोड़ा पीछे देख लेंगे सर मेडम तो बात करने में लगे ही रहते हैं जिसका थोड़ा फाइदा तो उठा लो खेर चलिए आते हैं नेक्स पोर्शन पे क्रेंट अफेर के बाद बिहार बिसिस जिसका आपको इंतिजार रहता है बिहार बिसिस में क्या परहा जाए बिहार अस्पेसल में हलांकि आठ गंटे का वीडियो तो मैं दे ही दिया हूँ यहां डिस्कुसन बॉक्स में लिंक भी रहेगा अगर आप उसको देख लिए तो कोई ज़वरत नहीं कहीं परने की बिहार के बाहर के भी बच्चे होंगे आसानी से समझ में आ जाएगी कोई ज़वरत नहीं है हाँ आठ गंटा पेसेंस आपके अंदर होना भेत ज़रूरी है यह ध्यान रखिए रिजल्ट कोई पेर पे नहीं पढ़ते हैं यह रिजल्ट कोई बिरासत में नहीं मिलती है रिजल्ट के लिए खुद को जलाना होता है समझ गए होंगे इस सारे में बिहार बिसेस इसमें थोरा सा समझते हैं क्या क्या इंपोर्टेंट है इसको थोरा सा देखते हैं बिहार का इतिहास थोड़ा सा बिहार का इतिहास को देख लेंगे इसके साथ बिहार का भुगोल बिहार के भुगोल को देख लेंगे और बिहार का इतिहास में थोड़ा सा जादा जो नजर यहां पे रखना है यह प्राचीन वाला पे रखिएगा ध्यान रखेगा प्राचीन वाला पे अधुनिक पर तो रखना ही रखना है अधुनिक में लिमिटेड है लेकि प्राचीन पर ज़्यादा रखना है यह ध्यान रखना है मद काली में तो बहुत सिंपल सा चोटा सा आराम से हो जाएगा बिहार का भुगोल जो है थूरा सा देख लिजिएगा उसके बाद जनगन्ना जनगन्ना जा रहा है नहीं जनगन्ना आ रहा है दोजारे किस में तो जनगन्ना इस पार जाते जाते कहीं रुला न जाए याद रखीगा मेरा कहने का बतो रुला न जाए यादि कि जनगन्ना पे पकर होनी चाहे चोटी चोटी बात को पकर लिजिएगा कम से कम जनगन्ना तीन से चार कोश्चन रहेगा और आपकी हालत खराब करके रख देगा ऐसा ऐसा कोश्चन कि आपको तो दिन में भी तारे दिखेंगे इसलि किजिएगा थोड़ा थोड़ा अंतिम टाइब में देखें देख जरूर लिजिए कम से कम नजर से एक दो बार तो गुजार दीजिए ताकि यहाँ पर कन्फियूजन ना रहे और आसानी से दोतीन नमर लाया जा सके जिनका 107 नमर आये था वो प्रिलिम्स पर रहे हैं जिनका 108 नमर आये था वो मेंस लिख रहे हैं और जिनका 0 नमर आये था वो भी प्रिलिम्स पास कर रहे हैं प्रिलिम्स कितने यारी कर रहे हैं एक नमर भी अगर कम आएगा तो आपको आयो मेंस लिखने नहीं देगा इतन चलते हैं GP ज्यान ये वाला पोर्षन भी बड़ी खतरनाक है कि biology तो समझ में नहीं आती है जो science वाले होते हैं उनके तो बल्ले-बले हो जाते हैं जो commerce बेग्राउंड के होते हैं जो arts बेग्राउंड के होते हैं उनकी तो हालत खड़ाब हो जाती है जैसे biology GP ज्यान सुनते हैं उनके पूरी धरकन ही लाती है और इसी की बज़ा से science वो लिये नहीं थे graduation में और फिर से वही वाली biology पढ़ने की बात आ रही तो घबराईए नहीं टेंसर मत लिजिए आयोग बेकूफ नहीं है आयोग हमेशा बीच का रास्ता देखता है जो बाईलू जी पढ़के भी आया नहीं जो MBBS करके भी आया नहीं उसको भी याँ पढ़ना है और वही चीज़ पढ़ना है उतनी मिन्नत मेहनत करना है जितनी मेहनत आपको करना है चाहे कितना भी कोई हिस्टी पर ले आर्सका स्टुडेंट लेकिन उसको प्रिलिम्स अलग तरीके से परना होगा रटना ही होगा वहाँ कोई उपाय नहीं है फिर चाहे वो नए बच्चे हो चाहे साइंस के बच्चे हो या फिर कुमर्स के बच्चे हो आके वो करेंगे ही हमीशा बीच का रास्ता देता है चाहे बाईलोजी हो चाहे हिस्टी का हो अगर हिस्टी में ज़्यादा हाड कोईटन देगा तो साइंस वाले बच्चे बाहर निकल जाएंगे और बाईलोजी में ज़्यादा हाड कोईटन देगा तो फिर यहां से आर्स वाले बच्चे बाहर निकल जाएं क्या आयोगा इसा करेगा खता अपको लगता है यही तो सबसे बदा पोजिटिव है वह हमेसा बेसी कोश्चन आपसे पुछेगा आता हुआ कोश्चन आस पास में दिखता हुआ कोश्चन पुछेगा और आपको गि बिटामीन खनीच तीसरा जो है रोग आपको एक मज़ेधार बात बताओं बाईलो जी पढ़ने का बेक्ति कैसे जर्म लेता है पता होना चाहिए आपको पौधा कैसे जर्म लेता है पता होना चाहिए बैक्ति और पौधा दो लोगों को लेकर चलिएगा जब बैक्ति जर्म लेता है तो धीरे दीर बढ़ता है कैसे बढ़ता है पता कीजिए जब बैक्ति धीरे धीरे बढ़ना शुरू करता है तो उसे पोसकता तो क्या बसकता होती है पता किजिए कौनकों से पोसकता तो है और जैसे जिसे आगे बढ़ना शुरू करता है बीमारिया भी पेर और बैक्ति में लगना शुरू होता है दो लोग की बात कर रहा हूँ, अब वो बिमारियां याद रखे, कौन को सी बिमारी है, कैसे दूर होगी, धीरे-धीरे बेकती बढ़ते बढ़ते वेक्स तपहुचता है, फिर साधिया होती है, पता कीजिए, प्रोडेक्शन कैसे होता है, कैसे बच्चे हो रहे हैं, बस ये पकड़िये ने मजा आएगा पढ़ने बाई-लो जी, और फिर फाइनली जो है, धीरे-धीरे-धीरे-धीरे, हर्मोस एंजाइम, जो बिगरे हलका सा, समझ लिजिए, काम खतम है, और है क्या बाई-लो जी, तिन-चार पाट को बस ध्यान रखे, जर्म कैसे हुआ है, पहला प करने हम धोनी आए आए आप है, मस, आएए, नेक जो है, भौतकी, यह भी इंपोर्टेंट है, हो सकता है, कभी अगर बाई-लो जी में कम कोशन देने की कोशिस किया, आयोक का दिमाग लगा, कि हर कोई बाई-लो जी रट रहा है, उठाके भौतकी से ज़्यादा कोशन दे दे लेकिन जो इंडिकेट कर रहा हूं, उसमें आपको पारंगत होना, पंडित होना, एक भी कोशन गलती होने चाहिए, दूसरा जो है, आपका गती में दिमाग ने लगाना, गती से कोशन ने पूछता है, इसलिए इसको हटा दीजिए, गती को, उसके बाद सीधे उसमा आजा को अगर पर लिए, तो कमपलीट है, ज्यादा भौतकी में फीजिक्स में समयनी देने का है, क्लियर, आइए, नेक्स चलते है, रसाइन सास्र, यानि कि केमेस्ट्री, केमेस्ट्री में जो सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है, उसको समझे, सबसे ज्यादा जो है, रसाइनिक योगिक, इस भी ज्यादा नजर आपके होनी चाहिए, रसाइनिक योगिक, दो से तीन कोशन रहेगा, ज्यादा नहीं रहेगा, ज्यादा दिमाग नहीं देना, इसमें दो से तीन कोशन रहेगा, तो दो से तीन टॉपिक ये पढ़ेंगे, जितना कोशन उतना ही टॉपिक पढ़ना ज्यादा दिमाग नहीं लगाना तो ध्यान रखिएगा तो अरसायनिक योगी को पर लीजिएगा इसके साथ थोरा सा थातू और अधातू तो थोनों से हलका सा एक नजर दोरा लीजिएगा और एक चेप्टर और ध्यान रखिएगा पदार्थ की अबसकता तरी अब अगर इतना कर लेते हैं हमें बस पास करना है वोग सके तो रोग के दिखा लेना पस उससे जदा दिमाग निगा ना आईए, नेक्स जलते हैं अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था mostly जो है current affairs से ही जुरावा ज़ादा रहता है तो थूरा सा अगर current अच्छे से है तो आराम से बन जाएगा इसमें जो है आर्थिक कारिक्रम जो भी हुए है उनको थूरा सा देख लिजिएगा अर्थव्यवस्था में दोनों, हिंदुस्थान में भी और बिहार में भी ये दोनों important है ध्यान रखेगा इसके साथ साथ में थूरा सा राष्ट्रिय आई पे हलका सा नजर डाल दीजिएगा ध्यान रखेगा हला कि राष्ट्रिय आए आप आगे भी पढ़ेंगे हिस्ट्री में भी आपको पढ़ना होता है क्योंकि पहली बार धन का निश्कासन दादा भाई नरोजी ने दिया था जो बता है था 20 सुपया तो वहाँ से भी इसको जोर के समझ सकते है तीसा जो है दो दिन सफिसियंट है दो दिन में उठा का चाट जाएगा उससे ज्यादा समय भी ने लगएगा आपको एकोनोमी में दो दिन मातर दो दिन दो दिन में इसको उठा का चाट जाएगा और ऐसे करना होगा अगर अपने आपको फ्रेस रखना है डर से दूर रखना है आपके पास में कभी भी कोई निगेटिम ना आ जाए उससे बचना है तो ऐसे ही पढ़ना है क्योंकि अब वो टाइमिंग आ गया है डर वाली टाइमिंग नहीं होगा तू क्या होगा सुजीत सर कमाल होगा टेंसर क्यों ले रहे हो पहले करो तो जो तुम कर रहे हो उसमें इमांदारी चलकाऊने नहीं होगा तो क्या होगा वो तो देख लेंगे उपर वाले लेकिन जो कर सकते हो उसमें इमांदारी से रखो वो मोका ही नहीं आएगा दिमाग में आएगा नहीं होगा तो क्या होगा क्योंकि होगा ही होगा, होगा क्यों नी नेक्स है राज में बस था, पॉलिटी पॉलिटी में जो इंपोर्टेंट पार्ट है, वो मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले सम्मिधान और संग नागरिक्ता, इस पे थोड़ा सा नजर पहली नजर खतरनाग बाली होनी चाहिए इस पे नजर रहनी चाहिए इसके साथ-साथ एक दूसा पोर्षन जो है संसद और कारिपालिका ये दो पार्ट जो है हलांकि ये भी पूरी तरीके से करेंट सी जुरा हुआ है पूरा करेंट ही है, लेकिन ये दो चेप्टर इसको आपको ध्यान रखना है और तीसरा एक चेप्टर और और वो है अस्थानिय सासन अगर इस तीन को आपने पर लिया ज्यादा मत देखिए कोई जबरत नहीं देखने की आसानी से आपका आठ कोशन सही हो जाएगा दस में आठ तो कोई रोकी नहीं सकता बस तीन चेप्टर है पढ़ने का उसके बाद अगर समय मिलता है तो एक नजर सी इसको देख लीजिए काम बन जाएगा और जितना ज़्यादा पढ़ना वो आपकी इच्छा है आपको लगता कि नहीं अईसे क्यों होगा वो कोईशन छूट जाएगा तो अगर उस चेप्टर से कोईशन आयोग दे दिया है तो तो पढ़ते रहो न भाई पिछले दो साथ से तो पढ़ी रहे हो इतना डाटा तो दिमाग के अंदर चला गया लेकिन पढ़ी बार आज भी आपके रिजल्ट के इंतिजार में आँखें ठकती जा रही है कब दोगे सोचो क्योंकि जब तक बदलाव नहीं होगा रिजल्ट नहीं आएगा पहले भी वही काम कर रहे थे आज भी वही काम कीजिएगा तो आगे बाला टाइम में भी वही रिजल्ट आएगा जो पहले आया था पहले भी फैल, इस बार भी फैल क्या इसके लिए आए है धर्ती पे क्या लगता है 325 दिर बैटके पापा की खूर पसीने की कमाई पठना पढ़ी आराज मुखर जीनेगर में चिबा जाईएगा कभी सोचे आप अरी पापा नहीं बोलता है कि बेटा सुसाइट कर लेगा धरते हैं लेकि दिल की धरकन बोलती है जीसस इस बार तो अवलाद दिये हो ऐसा अगली बार ऐसी अवलाद मन चाहिए और एक बार खुज से पूछना आपको चाहिए आपकी जैसे आउलाद नहीं न तो भी बनोन अच्छा आउलाद